यह सवाल आगरा से हर्ष ने पूछा है।
From Agra. Namaste.
नमस्कारम सद्गुरु।
It has taken
राम जन्मभूमि विवाद को सुलझाने में करीब तीन दशक लग गए।
Janma dispute
राम मंदिर भूमि पूजा को कुछ दिन रह गए हैं
just days away
और ayodhya में काफ़ी उत्साह है।
in Ayodhya. Even though
हालाँकि राम एक राजा थे, फिर भी आज उनकी पूजा क्यों की जाती है?
I
मैं ये समझना चाहता हूँ कि आज के समय में राम कैसे महत्वपूर्ण हैं।
today's times.
चूँकि वो आगरा के हैं, इसलिए वो उन्हें राम कह रहे हैं। हम जहाँ से हैं, हम उन्हें रामा कहते हैं, तो हम उस आ को नहीं छोड़ेंगे। अगर कोई भूल जाए कि मैं दक्षिण भारत से हूँ, क्योंकि मेरा नाम देखकर कुछ लोग सोचते हैं कि मैं पंजाबी हूँ। मेरा नाम और मेरी नाम और मेरे बाल दोनों से उन्हें लगता है कि मैं जरूर पंजाबी हूँ। नहीं नहीं, हम उन्हें रामा कहते हैं। मैं और नीचे तमिलनाडु जाकर उन्हें रामन नहीं कहूँगा, फिर लोग कंफ्यूज हो जाएँगे। शायद उन्हें लगे कि मैं किसी और की बात कर रहा हूँ। रामा, देखिए, इस संस्कृति की सुंदरता यही है कि यहाँ कोई द गॉड नहीं है। कुछ गुण हैं जिन्हें हम दैवी मानते हैं। अगर किसी इंसान में वो दिखते हैं तो हम उनके आगे सर झुकाते हैं, क्योंकि हम गुण के आगे सर झुका रहे हैं, उस इंसान के आगे नहीं। ये ऐसी चीज है जिसे दुनिया के ज्यादातर लोग नहीं समझ पाएँगे, क्योंकि वो बहुत कट्टर धर्मों से जुड़े रहे हैं। भगवान क्या है, शैतान क्या है, आदमी क्या है, औरत क्या है, हर चीज की स्पष्ट परिभाषा है। भारत में किसी चीज की परिभाषा नहीं है, क्योंकि मैंने आपको अपने मसाले के बारे में बताया था, सब कुछ ऐसा ही है। हमेशा विकास हो रहा है, हमेशा चीजें हो रही हैं। इसमें काफी जीवन और ऊर्जा खर्च होती है कि आप खुद को अव्यवस्थित रखें और फिर भी एक दिशा में बढ़ें।
But this is like a, a small uh, starlet or like a swarm of bees.
मगर ये तारों के समूह या मधुमक्खियों के झुंड की तरह है। ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रही, लेकिन वो हमेशा कहीं जा रही होती हैं।
They look like they're going nowhere, but they're always where they're but for an outsider, they're going.
उन्हें पता है कि वो कहाँ जा रही हैं, लेकिन एक बाहरी दर्शक को ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रही। तो आपको ये समझना होगा, राम या रामा वो ayodhya के हैं, जहाँ मंदिर का निर्माण हो रहा है, क्योंकि वो उनकी जन्मभूमि है।
So you must construction is happening.
मंदिर कुछ हज़ार साल पुराना है। कोई नहीं जानता कि पहला मंदिर किस युग में बना था। फिर विकास हुए, हज़ारों सालों में विकास के काम हुए। लेकिन करीब 500 साल पहले उसे तोड़ दिया गया। व्यवस्थित ढंग से ढेर सारे मंदिरों को तोड़ा गया, जिनके ऊपर दूसरे धार्मिक स्थान बनाए गए। उसी निर्माण सामग्री से इसे तोड़ो और उससे कुछ और बना लो। तो राम के एक आदर्श होने के कारण आपको समझना होगा कि वो एक आदर्श हैं, भगवान नहीं, क्योंकि हमने उन्हें भगवान नहीं कहा, हमने उन्हें मर्यादा पुरुष कहा, पुरुषोत्तम कहा। इसका अर्थ है एक उच्च स्तर का पुरुष। पुरुषोत्तम शब्द का मतलब ही है उत्तम पुरुष। राम को हमेशा पुरुषोत्तम कहा जाता है। इसका अर्थ है कि सभी पुरुषों में वो उनसे ऊपर हैं, क्योंकि वो इतने ऊँचे स्तर के हैं। उनमें उच्च स्तर की क्या चीज़ है? वो कई परीक्षाओं और दुखों से होकर गुजरे, मैं पूरी कहानी में नहीं जाऊँगा, लेकिन मुसीबतों का सिलसिला, उनका जीवन मुसीबतों की लड़ी है। वो अपना राज्य खो देते हैं, अपनी पत्नी खो देते हैं, एक युद्ध लड़ते हैं, वापस आते हैं, फिर से अपनी पत्नी को खो देते हैं, अपने बच्चों को खो देते हैं, अपने बच्चों को लगभग मार ही देते हैं। अंतहीन मुसीबतें। इन सबसे वो शांति से, आनंद से होकर गुजरे। दर्द था, लेकिन फिर भी आनंद के साथ। एक स्तर पर, व्यक्तिगत स्तर पर उन्हें काफ़ी दर्द है, जिसे वो व्यक्त करते हैं। लेकिन वो कभी उस दर्द को किसी उस चीज़ के बारे में कोई फैसला नहीं करने देते जो वो कर रहे हैं। तो जब कोई इंसान इस तरह पेश आता है तो हम उसे पुरुषोत्तम कहते हैं, क्योंकि
Uttama means an elevated one among the men.
वो पुरुषों के बीच उच्च स्तर के हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि वो एक इंसान है। उनका जन्म ayodhya में हुआ और एक खास उम्र में उनकी मृत्यु हुई। उन्होंने अपना पूरा जीवन जिया, देश भर में घूमे, दक्षिण आए और फिर वापस उत्तर गए। अपने दुश्मन को मारने के बाद जिस आदमी ने उनकी पत्नी का अपहरण किया था और जो निर्दयता से राज कर रहा था, उसे मारने के बाद वो वापस आते हैं और एक साल पश्चाताप करते हैं। तो उनके भाई ने पूछा, क्या आप पागल हैं? वो सबसे बुरा आदमी था, आपका उसे मारना ज़रूरी था, और अब आप पश्चाताप कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? क्या हम सबने कुछ गलत किया है?